So, Hi Guys, Puneet is back with some new cool tips and tricks. आज मैं बात करने वाला हूँ दो नए कामरास के अनाउस्मेंट के बारे में. आज गोप्रो ने अपने दो नए कामरास लाउंच करे हैं और ये बहुत ही अमेजिंग फीचर्स के साथ में आने वाले हैं. पहला कामरा जो कमपनी ने लाउंच करा है है हीरो 8 ब्लाक और दूसरा कामरा लाउंच करा है वो है गोप्रो मैक्स तो आपको याद होगा हीरो 7 लास्ट ये लाउंच हुआ था तो ये उसका अपग्रेशन है और इसमें बहुत सारे नए अपग्रेट देखने को मिलेंगे जो कि आपका हीरो 8 आया है भी रिसेंटली जो कमपनी ने अनौस किया है और मैक्स भी कमपनी ने अनौस करा है गोप्रो जो कि अपग्रेशन होगा फ्यूजन का तो ये मैक्स 360 डिगरी कामरा होगा जो कि आपको लाइक तीन सो साट डिगरी की पीओ वीडियो बनाके देगा इस वीडियो में जानेंगे सारे स्पैसिफिकेशन की बारे में चलिए शुरू करते हैं लेट्स गेट स्टाड़ेट तो पहले हम जानते हैं गोप्रो हीरो 8 ब्लाक के बारे में तो कंपनी रेस में काफी मेजर अपग्रेट के हैं लास्ट यह वाले कामरा को अगर कंसीडर करें सबसे पहली बात तो आपको माउंट लगाने की ज़रूत नहीं बिकॉज ऑफ क्यामरा की बॉड़ी में ही माउंट देदिया है क्लिप माउंट देदिया है जो कि एक मेजर अपग्रेट है सेकेंड जो कि है क्यामरा का साइज बहुत ही कंपारिटिवली हीरो 7 ब्लैक से लगा है ही रो एट ब्लैक का ही रोट ब्लैक लाइट वेट भी है कंपारिटिव ली हीरो 7 ब्लैक से तो यह भी एक और बड़ा एडवांटेर इस कामरा में रखा गया है इसके इंदर हाइपर स्मूध 2.0 कंपनी ने इंट्रिद्यूज करा है हीरो 7 ब्लैक सबसे पहला काम इसमें हाइपर स्मूध आया था और यह हाइपर स्मूध 2.0 इसमें आपको और ज्याधा स्मूध वीडियो देखने को मिलेंगे अगर आप अपने कामरा को बस अपने शूदर पर लगा लिजिए हाथ में परकड़ की चलिए और आप अपने स्मूध हाइपर लाप्स करना चाहते हैं तो वो इस camera से possible है यह तो कुछ like camera में जो चेंजिस साय है like 2K 60P आप शूट कर सकते हो 4K शूट कर सकते हो उसारे major changes major जो चीजें होती है वो camera में दी गई है resolution को लेकर के 15.6 megapixel पर बहुत ही amazing high quality की pictures भी इस camera से click कर सकते हो एक जो मुझे खराब लगा कि इसका sensor अभी भी 1 इंच का नहीं है इसका sensor 1 by 2 का है तो obviously काई काई ना कहीं अगर यह थोड़ा low light में होगा तो obviously noise create करेगा but anyhow gopro hero 7 की बहुत अच्छी quality थी hopefully इसकी और ज्यादा better quality हमको देखने को मिलेगी videos में लेकर के एक और जो इसका पूरा केज होगा के इसके इंदर जाकर के आप इसके अंदर अलग से microphone attach कर सकते हो मतलब microphone की accessory है और इसके display भी अलग से जो कि flip display होगी जैसे सोनी का rx0 mark ii आपने दिखा है उसमें built-in flip display आती है बट इसमें accessory लगा कर कि आव फिलिप display को यूज कर पाऊगे और साथी में flash light भी लगा पाऊगे छोटी सी अगर आप low light में हो तो आप flashlight direct camera से लेकर के और अपने आपको light up कर पाऊगे तो यह तीन चीने इसमें extra accessory के थूप purchase करनी पड़ेगी और इसे बहुत यह accessible बनाएगा सबूश करिए आप एक vlogger है और आप एक full time vlogging camera दिखना चाहेंगे तो यह camera उस सारे purpose को sort out कर देगा because of LED light भी इसमें दे दिया है अच्छी quality का microphone भी आपको compact सा size में दे दिया है, side में दे दिया है और आपका screen भी flip हो जाएगा तो आप खुद को भी vlog कर पाऊगे तो यह सारे unique features के साथ में camera आएगा इसमें hyper smooth और super wide mode सारे mode इस camera में दिये गए है ताकि आप बहुत अच्छे action वाले sequence और अपने वीडियो को personalized वीडियो को शूट कर भाऊ यह बहुत ही अच्छा announcement मुझे गोपरो के साथ में फिर गोपरो ने एक hero max भी गोपरो max भी launch कर रहा है गोपरो max एक 360 डिगरी camera है जो की पुरा conventional जिसे insta 360 camera एक बहुत ही insta famous company जो अपने 360 cameras बनाती है तो इस्टा के अंदर problem क्या है कि उसमें microphone आप attach नहीं कर सकते हो बाहर से जब आप 360 degree videos बना रहे हो बट इसके अंदर जो sound की quality वह बहुत ज़रा improve कर दिया है इसमें 6 stereo का sound दिया गया है तो आपको इसमें आपको screen नहीं देखने को मिलती है आपको सब कुछ mobile पर control करना पड़ता है तो इसमें screen भी होगी तो आप at least देख पाऊगे क्या shoot कर रहे हो और क्या framing है that is also one of the biggest thing जो इसमें add की गई है यह दो चीजे मुझे इस camera में अच्छी लगी है और भी इसमें कुछ काफी नहीं जैसे hyper smooth इसमें introduce कर दिया गया अगर आप चलोगे तो आपके जो वीडियों बहुत smooth बनेंगे और आप अपने hyperlapse camera से create कर पोगे तो यह सारे जो major update है इस camera में दियेंगा है fusion में सारी चीजे नहीं थी फ्यूजन में screen भी नहीं हुआ करता था fusion में क्या बुलते है hyper smooth भी नहीं था तो यह सब कुछ camera में add किया गया है और यह में भी हम मेरे को लगता है कि definitely टक कर देने वाला है इस बार इस्टा 360 को इस्टा 360 वन को कि इस्टा 360 वन भी वन अव दी पॉपिलर 360 कैमरा है और यह 110 परसेंट उसको beat करेगा बट देखते हैं कि price कितना आता है क्योंकि fusion भी बहुत महेंगा था जब इंडिया में आया था I guess 60,000 रुपीस का camera था 60,000 रुपीस कोई क्योंकि इस्टा 360 वन 25,000 रुपीस में आराम से मिल जाता है तो लेट सी इसका क्या प्राइज आता है प्राइस के ओपर बेज रहना अगर प्राइस कम होगा तो डेफिनेटली बीट करेगा प्राइस अगर जादा होगा ते लेट सी क्या होता है तो यह सारे मेजर अपग्र के साथ में गोप्रो ने यह नए दो कैमरास लांच करें मुझे लग रहा है कि हीरो 7 8 तो बहुत ही कमाल रहेगा और अमेजिंग रिजल्ट के साथ में आपको देखने को मिलेगा और धूम मचा देगा पूरे वर्डवाइड व्लॉगिंग और हर सेक्टर को लेकर के दैन मै मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसे अपडेट कर दूँगा तो आप जाके लिंक पे क्लिक करके परचेस कर सकेंगे साथ ही में मेरे फेस्बूक और इस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करना ना बूलें कमेंट कर दीजे सस्क्राइब कर दीजे मेरे चैनल को और शेर तो बिलकुल कर दीजे थैंकि फो वाचिंग दिस वीडियो स्टेउन एंड से रॉक्ट